कि क्यों होते हैं, इसके क्या वज़े हैं, और उसके उपर क्या precautions लेना चाहिए, और उसके उपर क्या product हम खा सकते हैं, आज उसके बारे में हम detail में बात करेंगे, ठीक है, liver problem, basically liver problem में बहुत से diseases है, for example, liver cirrhosis है, liver damage है, alcoholic liver syndrome है उसमें, और उसमें ascites है, one disease, जिसमें पेट में पानी भरता है, another disease is hepatitis C, jaundice, hepatitis B, इस प्रकार के liver से जुड़े विए बहुत सारे diseases है, friends, मैं आपको आज एक बात बताना चाहता हूँ कि, liver को हमारे body के factory कहा जाता है, because liver जो है, हमारे body के सब में ज़्यादा काम करता है, liver is involved, liver जो है, यह metabolism में involved होता है, metabolism, मतलब catabolism and anabolism, मतलब जो भी अपने शरीर में नए products, नए blood जो तयार होता है, वो liver के जरिये तयार होता है, और liver जो है, पूरे body को maintenance में रखता है, if once liver में problem आ जाए, तो पूरे body में problem आ सकता है, liver में problem, liver के problem में, और बहुत से diseases के बारे में बात करते हैं, fatty liver है, fatty liver disease है, एक non fatty liver disease है, fatty liver है, और एक, उसमें दो प्रकार है, एक alcoholic fatty liver, और एक non alcoholic fatty liver, ऐसे liver के उसमें diseases है, liver, liver में बहुत से diseases occupy होते हैं, अगर किसी का liver damage होना या उसमें लिवर में चेंजिस होना शुरू हो जाए, तो उसके body में भी बहुत से changes दिखते हैं, for example, उसका BP बढ़ना शुरू हो सकता है, उसका sinus आ सकता है, उसके शेरिल का रंग बढ़ सकता है, उसके दूसरे प्रॉब्लम से भी इशुरू आत हो सकते हैं, शुगर भी हो सकता है, गॉल्ब्रेस्टोन हो सकता है, प्रॉस्टेट हो सकता है, ऐसे बहुत से सिंड्रॉम्स हैं, अनॉरेग्जिया है, इसे बहुत से प्रॉब्लम मैं होते हैं, इसके बहुत से कारण है, लिवर डिसॉडर होगा है, इसे ब्लर में कैसे जान पाई हैं, लिवर में प्रॉब्लम है कुछ, तो, LFT बोलकर इक टेस्ट है, जिसमें हम सीरम बिलुरुबीन देखते हैं सीरम बिलुरुबीन बड़ा है या कम हुआ है नॉर्मल रिंज इस अप्रोजमेटली वन अगर उससे ज़्यादा बड़ा है तो हम उसका रूल आट करते हैं नेक्स्ट हम लिवर प्रॉब्लम में यह देखेंगे कि लिवर प्रॉब्लम क्यों होता है मुस्टली जो लिवर प्रॉब्लम है वो नॉन अल्कॉलिक में भी है और अल्कॉलिक में भी है ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो किसी वेसन से मुक्त हैं जैसे कि दारूपिना, शराब, बियर, अल्कॉहॉल कोई भी अल्कॉहॉलिक बियॉरिजिस दोस्ट से ज्यादा लेता है या फिर बहुत स्यादा मादरा में पीता है ऐसा रुगन उसका जो है लिवर टैमेज होना शुरू होता है शुरुवाती दौर में थोड़ा होता है बाद में आगे बढ़ बढ़के हो लिवर शिरॉस भी मिकणबड होता है और कभी-कभी लिवर कैंसर भी हो सकता है उसको तो अल्कॉहॉल is the most and most important problem तो अल्कॉहॉल पीने वालो कोई भी पेशेंट है उसने definitely immediately अल्कॉहल पीना बंद करना चाहिए अगर अल्कॉहल पीता रहे तो उसके लिवर को problem हो सकता है इसमें हम अभी बहुत से चीज़े देख सकते हैं एक होता है अल्कॉहलिक फैटी लिवर में फैट जमा होता है और एक होता है नॉन अल्कॉहलिक लिवर पैटी लिवर तो कुछ जो पेशेंट रहते हैं जिसमें कोई अल्कॉहल नहीं भी लेता हो तो अभी उनके लिवर में यह चेंज़ेस होते हैं कभी-कभी इसके लिवर में पैट में पानी भरता है इसके लिवर में पैट में पानी भरता है लिवर का मेटबलिस्म पिगड़ जाए तो आसाइटी अशिरू होता है लिवर अगर डामयज होना शुरू हो जाए लिवर के फ्वंक्शन में इंफिरीटी आ जाए तो उसका असर तो जो है क्रेटनिन जो है पेशंट का बढ़ने लगता है कि फिर वो जॉयंट्स में प्रॉब्लम होता है पूरे अलो और बोडी में पेशंट्स के प्रॉब्लम होता है इसमें हमने जो सब्सक्राइब बहत्रें प्रोड़क्ट आपके लिए लेकर आये हैं वह है क्याप्सुल बायोसि सब्सक्राइब लिए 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 लि एसका फ्रोडुक्त के बहुत से फायदे है यह प्रोडुक्त तीन महिने अगर कोई पेशेंट खा ले तो उसको दारुपिने की इच्छा खतम हो जाएगी और उसका लिवर डीटॉक्स होने के वजह से उसका लिवर पूरा इंप्रोव हो जाएगा, उसके किड्ने, हार्ट, फ्रेन, जो भी असर हुआ है, वो पूरा असर जो है, टोटली नील हो जाएगा, वो पेशन्ट का बीपी सुदरेगा, अगर उसको शुगर में चेंजस आया है, तो शुगर भी अच्छा होगा, उसका इंसुलिन पावर अच में नहीं रहती है, तो मोस्ट इंपोर्टंट, अगर कोई भी बंदा अगर ये प्रोटक्ट खाना शुरू करें, तो उसे एक मैने में ही रिजल्ट मालूम होना शुरू हो जाएगा, जो हमारे पेशन्ट को या हमारे वेक्ति को दारू पीने की इच्छा, ये कम कम होते जा है, ठीक है, नमबर दो, अगर कोई वेक्ति दारू पी रहा है, तो उसका लिवर या, अगर कम मात्रा में भी कोई पीता है, तो उसका लिवर और पूरी बोडी मेंटेंट, गुट साउंड में रहे, इसलिए भी कोई वेक्ति ये भायू सिली मरी जो है, खा सकता है, ये कम से कम तीन मेंने, चार मेंने, पाँच मेंने भी कोई खा सकता है, रेगुलर्ली, बिकास, इसलिए वेरी इफेक्टिव एंड मोस्ट इंपोर्टन ये जो है, हर्बल, आयरोवेधिक मेडिसीन होने के वज़े जो है, इसका बॉडी पे कोई